रोमियो की किताब अध्याय पाँच और वचन सत्रह ऐसे लिखा है, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराध के कारण मृत्यु ने उसी एक के द्वारा राज्य किया, तो जो लोग अनुग्रह और धर्म रूपी वरदान बहुतायत से पाते हैं वे एक मनुष्य अर्थात यीशु मसीह के द्वारा अवश्य ही अनंत जीवन में राज्य करेंगे। हालेलुया। अपने पड़ोस वाले से कहे कि परमेश्वर आपसे प्रेम करते हैं। आपको मैं बताना चाहता हूं कि प्रभु की कृपा और प्रभु की दया आपके जीवन पर बनी हुई है और मैं आज आपको उत्साहित और प्रोत्साहित करने पर हूं कि परमेश्वर की बातों पर अपने मन को और अपने ध्यान को जब आप लगाएंगे, आप आपकी सारी परेशानी और सारे दुविधाओं से आप बाहर निकल सकते हैं। Bible कहता है कि एक मनुष्य के अपराध के वजह से मृत्यु ने हर एक लोगों के ऊपर राज्य किया है। मृत्यु इसका मतलब केवल मरण नहीं है, मृत्यु इसका मतलब है हर एक वो चीज जो हमें नुकसान पहुंचाता है। मृत्यु इसका मतलब है हम अपने जीवन में दुख और परेशानियों से गुजरते हैं। मृत्यु इसका मतलब है अच्छी चीजों की हमारे जीवन में कमी होना। Bible कहता है कि एक मनुष्य के वजह से वो सारी बातें हम लोगों तक पहुंची, लेकिन यहां पर लिखा गया है कि जो लोग धर्म रूपी वरदान, अनुग्रह और धर्म रूपी वरदान बहुतायत से पाते हैं, वे अवश्य ही अनंत जीवन में राज्य करेंगे। मसीह जीवन आप क्या करते हैं उसके बारे में बिल्कुल भी नहीं है। मसीह जीवन आपके क्रियाओं के बारे में नहीं है। मसीह जीवन है परमेश्वर ने जो क्रूस पर किया है उसके बारे में। काफी बार हम मसीह जीवन की तुलना करते हैं उन बातों से जो हम प्रतिरोध करते हैं अपने जीवन में, और उसके अनुसार हम अनुमान लगाते हैं कि प्रभु हमको आशीष करेंगे या नहीं करेंगे, प्रभु हमारे जीवन में आशीष लाएंगे या नहीं लाएंगे। काफी बार जो क्रियाएं हम करते हैं उसके ऊपर हम अपने आशीषों को रखते हैं। अगर हमने अच्छा किया तो प्रभु हमें जरूर आशीष देगा, अगर हमने अच्छा नहीं किया तो शायद परमेश्वर हमको आशीष नहीं देगा। काफी बार हम मसीह लोग, बहुत एक लोग इस पूरे विश्व भर में ऐसे ही विचार करते हैं, लेकिन मसीह जीवन हमारे क्रियाओं के बारे में बिल्कुल भी नहीं है। मसीह जीवन है जो यीशु ने किया है उसके बारे में।
जब आप मसीह में आते हैं तो एक चीज आपके जीवन में होना चाहिए और वो है आपका विश्वास सही तौर पर। जब आप सही विश्वास करेंगे तभी जाकर आप आपके जीवन में सही चीजों को अनुभव कर पाएंगे। अगर आप सही तौर पर विश्वास नहीं करेंगे, आप अपने जीवन में उन सारी बातों को देखेंगे जो आप सोच रहे हैं। आपका सही विश्वास आपको मदद करेगा आप सही तौर पर जीवन बिताएं या फिर जीवन बिताने के लिए। अगर आप सही विश्वास करेंगे तो आप सही जीवन बिता पाएंगे। जब आप यीशु मसीह को अपने जीवन में उद्धारकर्ता के रूप में स्वीकार कर लेते हैं, उसके बाद आपको पवित्र बनने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप उस समय से पवित्र बन चुके हैं। जो भी लोग ये कहते हो आप अपने आप को पवित्र करो, इसका मतलब भी वो जानते नहीं कि वो क्या कह रहे हैं। जो भी लोग कहते हैं कि आपकी आशीषें आपके क्रियाओं के ऊपर निर्भर है, वो जानते नहीं कि वो क्या कह रहे हैं। और हम काफी बार लोगों की बातों को सुनकर, किसी बड़े व्यक्ति ने यह कहा है, किसी प्रसिद्ध व्यक्ति ने यह कहा है, हर एक चीज जो प्रसिद्ध व्यक्ति कहता है वो सही नहीं होता है। आपको उन बातों को जो भी वो कह रहे हैं परमेश्वर के वचन के अनुसार मिलाकर देखना चाहिए, वो जो कह रहे हैं क्या वो सही है। काफी बार हमें चीजें सही दिखाई देती है, जो भी चीजें हम सुनते हैं काफी बार हमको लगता है यार ये व्यक्ति सही बात कर रहा है, लेकिन अक्सर जो बातें सही दिखाई देती है वो बातें प्रभु के वचन से नहीं मिलती है। मसीह जीवन हमारे बारे में बिल्कुल भी नहीं है। मसीह जीवन हमारे क्रियाओं के बारे में बिल्कुल भी नहीं है। मसीह जीवन है जो यीशु मसीह ने आपके लिए किया है, और जब आप उस पर विश्वास रखना चालू करते हैं वो चीजें आपके जीवन में प्रकट होना चालू हो जाती है। आप कहेंगे पास्टर आपने कहा कि यीशु को ग्रहण करने के बाद आपको पवित्र होने की जरूरत नहीं है। जी हां, क्योंकि आप ऑलरेडी पवित्र हैं, और जब आप यह विश्वास करेंगे तब जाकर वो जीवन आप जी पाएंगे। जब तक आप यह चीज विश्वास नहीं करेंगे तब तक आप पवित्र जीवन जी नहीं पाएंगे, क्योंकि आपको लगेगा आपको पवित्र बनने के लिए यह चीज करना है और यह चीज छोड़ना है और यह चीज नहीं करना है, और आप हार, हमेशा हार जाएंगे। लेकिन जब आप यह विश्वास करेंगे कि यीशु ने मुझे संसार से अलग किया, पवित्र इसका मतलब है यह नहीं कि आप सही कर रहे हैं, पवित्र इसका मतलब है अलग होना। बहुत सारे जो लोग कहते हैं पवित्र हो जाओ प्रभु के लिए, अगर आप उनको सवाल पूछेंगे कि भाई पवित्र हो जाओ इसका मतलब क्या है, उनको मालूम नहीं है पवित्र हो जाओ इसका मतलब क्या है। पवित्र इसका मतलब है परमेश्वर के काम के लिए अलग किए गए। आप संसार से अलग किए गए लोग हैं। अगर आप संसार से अलग किए गए हैं तो परमेश्वर ने आपको पहले से पवित्र कर दिया है।